हे गाईज, विल्कम बैक टो आर चानल सान अर्टो दोस्तो आप सभी के लिए एक गुड नीउस है अब ऐसा सुनाई पढ़ रहा है ESD Road King Adventure के साथ ESD Road King Scamler भी लौंच होने वाली है आप सभी को तो पताई है Classic Legends 13 जनौरी को ESD की 1st बैक लौंच करने वाली है जिसमें अब आपको Road King Adventure के साथ Road King Scamler भी लौंच होती हुई देखने को मिलने वाली है जिसके कुछ स्पेशिफिकेशन और मेकानिकल डीटेल्स हमारे पास आ चुका है जो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ सेर करने वाली है और साथी साथ हम यह भी जालेंगे यह बाइक कितने प्राइस ट्याक के साथ लौंच होगी इसलिए वीडियो को जो है अंतक जरूर देखिए लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिकोस्ट है इस सभी इंफर्मेशन हम आप ही के लिए करेट करते हैं तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए ऐसे और फी इंफर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तो एस दे अपने स्क्रैमलर बाइक को जो है रोड किंग एडवेंचर के तरह ही रेट्रो मॉडन थीम पे बेस्ट करके बनाया है जिसमें आपको कुछ नियू रेट्रो स्टाइलिंग एलिमेंट्स जैसे राउंड हेड लैंप, राउंड रेर व्यू मीरर, टियर ड्रॉप्ट से फ्यूल टैंक और स्पोक हुल्स का यूज किया गया है इसके अलावा दोस्तो, बाइक में आपको एक सिंगल पी सीट देखने को मिलन वाली है, जिसके उपर रीप पैटर्न में डिजाइन किया गया है, जो बाइक को एक यूणिक लूक प्रभाइट कराती है साथ ही, बाइक में आपको स्पोर्टी टाइप के ग्राफिक्स का यूज किया गया है, जो जाधा तर आपको फ्यूल टैंक और बॉड़ी पैनल्स में ही देखने को मिलन वाली है दोस्तो, बाइक के इंजिन के बाड़े में अभी तक कुछ भी कन्फर्म नहीं पता चला है, बट आरहे है रिपोर्ट्स के हिसाब से इसमें आपको रोट किंग एडवेंचर का ही इंजिन दिया जाएगा, 334 CC का इंजिन होने वाला है, जो अल्मोस 32BHP के आसपास पाउर और 30 Nm तक का टॉक इजिली जिनाइट कर पाएगी, 6-speed gearbox और slipper assist clutch के साथ, बाइक के बागी कुछ specifications ही बात की जाए, तो इसमें आपको safety को ध्यान में रखते हुए, बोद साइट single disc brake along with dual channel ABS और एक fully digital meter console का use किया गया है, जिसमें आपको सारे major information शो हो जाएगी, दोस्तो, में टेस्टिंग के टाइब में पता चल चुका था, किसके front में conventional type के telescopic front fork और rear में twin preloaded adjustable sock absorber का use किया गया है, तो दोस्तो, फाइनल ए बाइक के price की बात की जाए, तो ए बाइक आपको दो वेरियंट में launch होती हुई दीखने को मिलने वाली है, single channel ABS और dual channel ABS, जिसका starting price 1.80 lakh के आसपस रहने वाला है, बागी दोस्तो आपको launch के बाद तो पता चल ही जाएगा,